हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम कुछ एंगल्स फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। लाइक जैसे फर्स्ट में आपको दिया गया है 55 डिग्री दिया है और एक्स वाई जेड की वैल्यू आपको बतानी है, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, यहाँ पर मुझे एक चीज़ दिख रही है, यहाँ पे vertical opposite and horizontal opposite angle है, मतलब कि कोई भी दो स्ट्रेट लाइन, ठीक है, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं, ठीक है, और वो पॉइंट, ठीक है, इंटरसेक्ट करेंगे तो एक पॉइंट होगा, उसको वर्टेक्स बोल देंगे, ठीक है। कोई भी दो स्ट्रेट लाइन, ठीक है, दो स्ट्रेट है, एक ये एक ये, तो उनको कट करने के बाद एक वर्टेक्स मिलेगा, एक दूसरे को कट करेंगे तो ये वाला जो एंगल होगा जो नीचे मतलब लेटा हुआ कह लेंगे, तो ये हॉरिजॉन्टल Opposite Angle हो जाएगा, मतलब ये एंगल एक्स होगा तो ये भी एक्स होगा, और वर्टिकल में मतलब खड़ा हुआ है इस तरह से, तो ये वाई है तो नीचे वाला भी वाई होगा। सेम टू सेम यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगाना है। हॉरिजॉन्टल वर्ड अपोजिट 55 ये है तो ये क्या होगा, ये भी फिर आपका 55 होगा, ठीक है। और Vertical opposite अगर ये z है तो ये भी z होगा, ठीक है, या फिर ये y, कुछ ही बोल लो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको क्या बताना है, वैल्यू बतानी है, ओके। ये पूरा सर्कल कितने का होता है, एक पूरा सर्कल 360 डिग्री का, ठीक है। ये पूरा 360 है, हमें 55 पता चल गया, ये भी 55 पता चल गया, तो 360 में से 110, 55, 55, 110 माइनस कर दोगे कितना बचेगा, 6 में से एक गया 5, 3 में से 2, ठीक है, मतलब ये 250 है, ठीक है। इसका मतलब है कि 250 है, इन दोनों का सम जो है 250 है, 250 को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लो, 125, ये 125 होगा तो ये भी 125 होगा। अब देखिए 125, 125, 250 और 110, ओके, कितना हो जाएगा, 100, 250 में 110 जोड़ दोगे तो 360, पूरा सर्कल आपका 360 का हुआ कि नहीं, सिंपल है। पहले तो आपको इसको तो इजीली पता चल गया हॉरिजॉन्टल अपोजिट 55, फिर हमें ये पता नहीं था तो 360 में से इसको जोड़ा, इसको जोड़ा, माइनस कर दिया, ठीक है, तो बचा हुआ कितना है 250। 250 ये होगा कि ये होगा, इन दोनों में कुछ नहीं होगा। 250 क्या है, ये प्लस ये है ना, बचा हुआ 110 तो हमने जोड़ लिया, इसके बाद बचा कितना 250, 250 मतलब ये बचा ये बचा, ठीक है। अब 250 को भी हमने दो पार्ट में डिवाइड कर लिया, 125 ये हुआ, 125 ये हुआ, तभी तो आपका वन थ्री हंड्रेड सिक्सटी हुआ, ठीक है। नेक्स्ट अब इसमें देखते हैं, ठीक है, इसमें तो देखिए सिंपल दिख रहा है, स्ट्रेट लाइन पे जितने भी एंगल होंगे उनका सम कितना होगा, 180 डिग्री, ठीक है, सिंपल है। तो यहाँ पे 40 स्ट्रेट लाइन पे दिख रहा है ना, plus x plus twenty five is equal to one eighty degree होना चाहिए सम, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव हो गया, अब सिक्सटी फाइव उधर जाएगा, ठीक है, तो <coughs> सॉरी सॉरी तो फिर सिक्सटी फाइव इधर चला जाएगा, ठीक है, टेन में से फाइव गया फाइव, सेवन में से सिक्स गया वन वन, तो अब वन हंड्रेड फिफ्टीन, ठीक है, ये क्या होगा आपका वन हंड्रेड फिफ्टीन होगा। ओके, अब सेम चीज़ देखिए, अब ये भी तो एक स्ट्रेट लाइन बन रही है ना, है कि नहीं, तो यहाँ पे भी एंगल्स का सम कितना होगा, वन एट्टी डिग्री होगा, ठीक है, तो one hundred fifteen plus twenty five plus Z is equal to कितना होगा, वन एट्टी डिग्री आना चाहिए सम, कि नहीं, तो five five ten three four one hundred forty plus Z one eighty इधर जाएगा तो कितना बचेगा, वन हंड्रेड फोर्टी में से वन हंड्रेड एट्टी में से वन हंड्रेड फोर्टी गया तो फोर्टी डिग्री बचा, ठीक है, ये आपका फोर्टी हो गया। अब क्या है, सेम यहाँ पे भी देख लेते हैं, फोर्टी और इधर कितना होना, वन एट्टी होना चाहिए, ठीक है, ये तो आप इसके इसके बिना भी कर सकते हो आप। फोर्टी में कितना जोड़ोगे जो वन एट्टी हो जाए, वन ट्वेंटी जोड़ दो, ठीक है, वन ट्वेंटी प्लस फोर्टी कितना हुआ, वन एट्टी। एक इसका प्रूव प्रूव हो के देखिए यहाँ पे भी आ जाएगा, ये भी स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, तो यहाँ पे भी क्या होना चाहिए सब, कुछ गलत किया है क्या मैंने, तो वन फोर्टी करना था तभी तो वन एट्टी होगा, ठीक है, हाँ अब सही है। वन फोर्टी ये है, ये भी स्ट्रेट लाइन है, तो इनका भी सम कितना होना चाहिए जोड़ने पे, वन एट्टी होना चाहिए, वन फोर्टी ये है, फोर्टी ये, तो ये भी प्रूव होता है कि आपने एकदम सही आंसर निकाला वाई की वैल्यू और जेड की भी, ओके, और एक्स की तो फिर वो भी प्रूव हो ही गई, एक्स की भी सही है। होप सो आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।